हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। चलिए करते हैं WORKSHEET नंबर 38 CLASS 10 SCIENCE हिंदीmedium 30 सितंबर की ये WORKSHEET है। तो चैप्टर हमारा चल रहा था कार्बन और उसके यौगिक, और आज हम पढ़ेंगे कार्बन के अपर रूपों के बारे में। अपर रूप क्या होता है? किसी एक तत्व के विभिन्न रूप होते हैं जिनके भौतिक गुण-, गुणधर्म अत्यंत भिन्न होते हैं, जबकि उनके रासायनिक गुणधर्म एक समान होते हैं। तो अपर रूप क्या होते हैं? वो किसी एक एलिमेंट के अलग-अलग रूप होते हैं, लेकिन उनके जो भौतिक गुणधर्म हैं कि वो दिखते कैसे हैं, उनकी कैसी चालकता है, उपयोगिता किस तरीके से है, उनका रूप कैसा है, ये भौतिक गुणधर्म जो हैं वो तो भिन्न-भिन्न होते हैं, अलग-अलग होते हैं, दिखते अलग हैं, लेकिन उनके रासायनिक गुणधर्म एक जैसे होते हैं, केमिकली वो एक जैसे ही होते हैं। ठीक, तो अभी हम बात करेंगे आज कार्बन के अपर रूपों की। तो कार्बन के दो अपर रूप हैं, ग्रेफाइट और हीरा। इन दोनों के भौतिक गुणधर्मों के बारे में एक डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इनकी संरचना के बारे में। ग्रेफाइट की जो संरचना है उसमें एक दूसरे के ऊपर व्यवस्थित षटकोणीय तल होते हैं, कुछ लेयर्स होती हैं, सतह होती हैं। जैसे कि इस पिक्चर में देखो कि यहाँ आपको हेक्सागोनल लेयर्स नज़र आएँगी। ये हेक्सागोनल लेयर्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर रखी हुई हैं और इस तरीके से ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर बनता है। लेकिन अगर हम डायमंड की बात करें, यहाँ पर कार्बन जो है वो चार इलेक्ट्रॉन्स, सॉरी, चार बॉन्ड्स बना सकता है और उसी तरीके से उसने चार बॉन्ड्स बना के एक रिजिड स्ट्रक्चर बना लिया है, इस तरीके का थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बना लिया है। तो इसी प्रकार से डायमंड की बात करें तो इसका दृढ़ त्रिआयामी संरचना होती है। आबंधन की बात करें, इसके अंदर बॉन्ड्स कौन-कौन से हैं, तो ग्रेफाइट में कार्बन के प्रत्येक परमाणु का आबंधन कार्बन के तीन अन्य परमाणुओं के साथ होता है। तो एक कार्बन जो है वो तीन अन्य परमाणु, तीन अन्य कार्बन के परमाणुओं के साथ में जो है आबंधन बनाता है, लेकिन इनमें से किसी एक, किसी एक कार्बन के साथ डबल बॉन्ड होगा और बाकी दो के साथ सिंगल हो गया। ठीक है, तो यहाँ क्या हो गया, इसके चार बॉन्ड्स तो बन गए और चार ही उसको बनाने थे। अगर हीरे की बात करें तो हीरे में कार्बन का प्रत्येक परमाणु कार्बन के चार अन्य परमाणुओं के साथ आबंधित होता है। तो यहाँ हमने देखा ही कि कार्बन जो है वो चार अलग कार्बन एटम के साथ में अपना बॉन्ड बना रहा है और इसकी वजह से यहाँ एक दृढ़, एक रिजिड त्रिआयामी संरचना बनती है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनता है। अगर रूप की बात करें तो ग्रेफाइट जो है वो चिकना होता है, फिसल, फिसलन होती है उसके सतह पर, और हीरा सर्वाधिक कठोर पदार्थ है, अभी तक का सबसे कठोर पदार्थ माना जाता है। चालकता की बात करें तो ग्रेफाइट में मुक्त इलेक्ट्रॉन होने के कारण ये सुचालक होता है विद्युत का, लेकिन हीरा कुचालक होता है। उपयोगिता की बात करें तो ये यूज़ किया जाता है स्नेहक और पेंसिल लेड में। पेंसिल जो होती है उसके अंदर आपने देखा होगा हमारा काले रंग का सिक्का जिसको हम बोलते हैं वो ग्रेफाइट का बना होता है। उसके अलावा इसको इस्तेमाल किया जाता है स्नेहक में। स्नेहक क्या होता है? स्नेहक लुब्रिकेंट्स होते हैं। जैसे हम किसी मशीनरी में उसकी स्मूथनेस के लिए उसकी गिरारियाँ आराम से काम करती रहें तो हम ग्रीस या ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ मशीनरी ऐसी होती हैं उनमें ग्रीस या ऑयल का इस्तेमाल ना करके ग्रेफाइट के छोटे-छोटे ग्रैनुअल्स को लुब्रिकेंट या स्नेहक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है।
ठीक? लेकिन अगर हम हीरे की बात करें तो उससे तो आपको पता है कि आभूषण बनाए जाते हैं और एक उपकरण में ये काटने के भी इस्तेमाल आता है। उस उपकरण में कटर होता है वो एक तरीके का और उस कटर में एक हल्का सा हीरे की जो है उसके आगे अटैच कर दिया जाता है और अटैच इसलिए किया जाता है क्योंकि हीरा एक हार्डेस्ट सब्सटेंस है। हार्डेस्ट होने की वजह से किसी भी सतह या कांच हो मोटे मोटे कांच होते हैं, उनको कट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। शुद्ध कार्बन का अत्यधिक उच्च दाब व एवं ताप पर उपचारित करके हीरे को संश्लेषित किया जा सकता है। तो जब कार्बन जो होता है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर और टेम्परेचर के अंतर्गत जब आता है तब हीरे का निर्माण होता है। ये नेचुरल प्रोसेस जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा समय लेती है, बहुत लंबे, कई हज़ारों साल भी ले सकती है। संश्लेषित रेशे जो होते हैं, आर्टिफिशियल जो हीरे होते हैं वो आकार में तो छोटे होते हैं, लेकिन तो ये जो हीरे होते हैं कृत्रिम रूप से जो बनाए जाते हैं वो प्राकृतिक हीरों के जैसे ही लगभग लगते हैं, बस इस, इनका जो साइज़ होता है वो थोड़ा छोटा होता है। अब एक और बात करेंगे हम फुलरीन के बारे में। अब ये फुलरीन क्या है, इसको भी एक कार्बन का अपरूप माना जाता है और इसकी रिसर्च जो है अभी चल ही रही है, ये किस तरीके से बिहेव करेगा, इसके कैसे जो है इसकी गुणधर्म रहेंगे। तो फुलरीन के बारे में जो अभी तक पता चला है वो ये है कि फुलरीन कार्बन का अपर रूप का एक अन्य वर्ग है। सबसे पहले सी सिक्सटी की पहचान की गई थी, जिसमें कार्बन के परमाणु फुटबॉल के रूप में व्यवस्थित होते हैं। चूँकि यह अमेरिकी आर्किटेक्ट बकमिंस्टर फुलर के द्वारा डिज़ाइन किए गए जियोडेसिक गुंबद के समान लगते हैं, इसलिए इस अणु को फुलरीन का नाम दिया गया था। तो बेटा जैसे ग्रेफाइट और हीरा ये दोनों कार्बन के अपर रूप हैं, इसी तरीके से फुलरीन भी कार्बन का एक अपर रूप है और सबसे पहले सी सिक्सटी नाम का ये अपर रूप इसकी इन्वेस्टिगेट इसको डिस्कवर किया गया था, ठीक है। और इसकी जो स्ट्रक्चर है वो आपको ऊपर दी गई है, इसको डिस्कस करते हैं अच्छे से। ये है बेटा फुलरीन, और फुलरीन की आपको शेप नज़र आ रही होगी, ये एक फुटबॉल की तरह दिखता है। फुटबॉल की तरह कैसे दिख रहा है? अब इसके अंदर आपको दिखाई देंगे ये जो ग्रीन कलर के आपको सर्कल्स दिखाई दे रहे हैं, ये सभी क्या है, कार्बन है। और सारे इतने सारे कार्बन मिलके एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं, एक अणु बना रहे हैं। और ये एक अणु क्या कहलाता है, सी सिक्सटी अणु कहलाता है। और सी सिक्सटी अणु किसका है, फुलरीन का है। सी सिक्सटी अणु क्यों है? क्योंकि इसके अंदर साठ कार्बन अटैच हुए हैं, ठीक है। ये जितने भी आपको कार्बन दिख रहे हैं ये साठ होंगे, साठ कार्बन एटम्स मिलकर एक अणु बना रहे हैं, साठ कार्बन के परमाणु मिलकर एक अणु बना रहे हैं। तो इसमें क्या है, जहाँ आप देखोगे कि कुछ पेंटागोनल शेप बन रही हैं, पंचभुज बन रहे हैं यहाँ पे, ये देखो ये पंचभुज बन रहा है। इसके अलावा यहाँ षटकोण षटकोण भी बन रहे हैं, छह भुजाओं वाले भी बन रहे हैं, ठीक है। तो कुल मिला के इस पूरे स्ट्रक्चर में आपको मिलेंगे बीस षटकोण, यानी कि छह भुजाओं वाली आकृतियाँ, और बारह इसमें हमें मिलेंगे पंचभुज, यानी कि पेंटागन्स। पेंटागन्स कुछ इस तरीके के होते हैं, है ना। तो पेंटागन्स ये रहे और षटकोण ये रही। तो अब इसमें आपको ये इतने सारे स्ट्रक्चर्स दिखाई देंगे।
और ये साठ कार्बन जो हैं वो इकट्ठे जुड़ गए और एक फुलरीन का एक अणु बनाते हैं। सबसे पहले इसका नाम जो है सी सिक्सटी रखा गया था। इसमें मैक्सिमम और भी हो सकते हैं। अभी सी सिक्सटी की रिसर्च की गई थी और इसका नाम फुलरीन क्यों पड़ा था? एक अमेरिकन आर्किटेक्ट थे जिनका नाम था बकमिंस्टर फुलरीन, बकमिंस्टर फुलर। उन्होंने अपनी एक इंटरनेशनल एक आर्किटेक्चर की एग्जीबिशन होनी थी, वहाँ पर उन्होंने एक गुंबद में इस तरीके की स्ट्रक्चर को इस्तेमाल किया था, तभी से इसका नाम फुलरीन दिया गया, उसी के साथ ये मिलता जुलता था। ठीक है, तो अब आगे चलते हैं। कार्बन के कुछ हमें प्रकृति के बारे में जानना है कि कार्बन सर्वतोमुखी प्रकृति का क्यों होता है, क्यों ये इतने सारे कंपाउंड्स बना लेता है। तो हमने पिछली WORKSHEET में भी जाना था ये कि जो कार्बन है वो सहसंयोजी बंध की प्रकृति के कारण बड़ी संख्या में यौगिक बनाने की क्षमता रखता है, जिन्हें कार्बनिक यौगिक या कार्बन यौगिक कहते हैं। तो कार्बन कंपाउंड्स किस वजह से इतने ज़्यादा हैं? हर जगह कार्बन कंपाउंड्स हैं, हमारी जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी में कार्बन है, सभी जो है कार्बन कंपाउंड की कुछ ना कुछ शेष रखते ही हैं। तो सहसंयोजी बंध की जो प्रकृति है उसी वजह से ऐसा होता है। ये शेयरिंग करके, इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करके किसी भी और दूसरे एलिमेंट के साथ या अपने ही एटम्स के साथ में शेयरिंग करके बॉन्ड्स बना के बहुत सारे यौगिक बना पाता है। उसके बाद है श्रृंखलन। श्रृंखलन होती है कैटिनेशन, इसको इंग्लिश में हम कैटिनेशन कहते हैं। कैटिनेशन यानी कि श्रृंखलन का मतलब क्या हुआ कि श्रृंखला बनाना। अब कार्बन, कार्बन में कार्बन के ही अन्य परमाणुओं के साथ आबंध बनाने की अद्वितीय क्षमता होती है, जिससे बड़ी संख्या में अणु बनते हैं और इस गुण को श्रृंखलन कहते हैं। कार्बन जब अपने ही परमाणुओं के साथ आबंध बना के चेन बना लेता है, आपको पता है कि ये चेन्स बहुत सारी बना सकता है और रिंग्स भी बना लेता है, तो ये जो इसकी गुण होता है इसका, इसको हम श्रृंखलन कहते हैं और ये कार्बन में होती है। इसी प्रकार से एक सिलिकॉन नाम का एलिमेंट होता है, कार्बन से अलग है। सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाते हैं जिनमें सात या आठ परमाणुओं तक की श्रृंखला हो सकती है, लेकिन यह यौगिक अति अभिक्रियाशील होते हैं। दूसरी बात आती है कार्बन कार्बन आबंध जो है वो अत्यधिक प्रबल होता है, अतः यह स्थायी होता है। फलस्वरूप अनेक कार्बन परमाणुओं के साथ आपस में जुड़े हुए अनेक यौगिक प्राप्त होते हैं। कार्बन के जो बॉन्ड्स बनते हैं वो बिल्कुल स्थायी रूप के होते हैं, स्टेबल होते हैं। इसी इसी वजह से बहुत सारे यौगिक हमें मिल पाते हैं। दूसरी जो प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से कार्बन इतना सारा, इतने सारे यौगिक बना पाता है, वो है चतुसंयोजकता, जिसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया था पिछली WORKSHEET में। तो कार्बन के चार संयोजी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसकी आखिरी शेल में। इनमें कार्बन के चार अन्य परमाणुओं ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन इत्यादि के साथ आबंधन की क्षमता होती है। तो ये किसी के साथ भी बॉन्ड बना लेगा, ऑक्सीजन हाइड्रोजन के साथ या नाइट्रोजन के साथ।
अब कार्बन द्वारा प्रबल आबंधों के निर्माण का एक कारण इसका छोटा आकार भी है। इसके जो ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनते हैं ना कार्बन द्वारा, इनका एक कारण ये भी है कि इसका छोटा आकार होता है। इसका जो न्यूक्लियस है उसमें क्या है, इसके कारण इलेक्ट्रॉन के सहभागी युग्मों को नाभिक मजबूती से पकड़े रहता है। तो ये क्या होता है, यहाँ पे जो नाभिक है वो इन इलेक्ट्रॉन्स को बिल्कुल आसानी से जकड़ के रखता है, पकड़ के रखता है मजबूती से। तो बड़े परमाणु वाले जो तत्व होते हैं उनमें आबंध जो हैं वो बल्कि कैसे बनते हैं, वो कमज़ोर बंध बनते हैं, लंबे हैं यानी कि बड़े हैं परमाणु, तो क्या होगा कि बॉन्ड्स कैसे बनेंगे, स्ट्रॉन्ग नहीं बनेंगे बल्कि दुर्बल बनेंगे। तो ये थी WORKSHEET आपकी, और करते हैं आप इसके क्वेश्चन आंसर। इंटरेस्टिंग से क्वेश्चन आंसर हैं, समझ के करिएगा, अच्छे से करेंगे इन क्वेश्चंस को। पहला प्रश्न, कार्बन को चतुर्संयोजी क्यों कहा जाता है? कार्बन के बाहरी कक्ष में चार इलेक्ट्रॉन हैं, अर्थात कार्बन के संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो चार है, इस कारण इससे कार्बन को टेट्रावेलेंट या चतुर्संयोजी कहा जाता है। पहला प्रश्न है, कार्बन सर्वतोमुखी प्रकृति क्यों दर्शाता है? तो इसका कारण क्या है कि यह सर्वतोमुखी प्रकृति इसलिए दर्शाता है क्योंकि यह एकल, दोहरा या त्रिआबंध बना सकता है और यह अन्य कार्बन परमाणुओं तथा अन्य तत्वों के परमाणुओं से भी जुड़े होने पर श्रृंखला, शाखित श्रृंखला या रिंग भी बना सकता है। तो कारण ये होगा इसका। अगला प्रश्न जो है, कार्बन के परमाणु अधिक संख्या में यौगिक क्यों बनाते हैं? तो कार्बन निम्नलिखित कारणों से बड़ी संख्या में यौगिक बनाता है। पहली तो है चतुर्संयोजकता, जिसकी वजह से कार्बन परमाणु आसानी से अन्य परमाणुओं के साथ सहसंयोजक बंधन बनाते हैं। और दूसरा श्रृंखलन, दो कार्बन परमाणु आसानी से सहसंयोजक बंधन बनाते हैं और यह बंधन अन्य तत्वों द्वारा गठित बंधों की तुलना में अधिक स्थिर होता है। तो ये दो कारण हैं कि हमें कार्बन के इतने सारे यौगिक मिलते हैं। अगला प्रश्न, फुलरीन में कार्बन परमाणुओं की न्यूनतम संख्या एवं उसका आकार बताइए। तो बकमिंस्टर फुलरीन जो है वो कार्बन का एक अपरूप है जिसमें साठ कार्बन परमाणुओं के समूह होते हैं जो गोलाकार अणुओं को बनाने के लिए एक साथ जुड़े रहते हैं। चूँकि इसमें साठ कार्बन परमाणु हैं इसलिए इसका नाम भी, इसका सूत्र जो है वो सी सिक्सटी है। अगला प्रश्न देखें, एक बच्चा दोनों ओर से पेंसिल छीलकर बैटरी के दोनों टर्मिनलों को जोड़ देता है, क्या परिपथ में से विद्युत धारा प्रवाहित होगी? तो बेटा इसमें देखो क्या करना है, हमने पेंसिल को दोनों तरफ से शार्प कर लिया और दोनों तरफ से हमने उसका लेड बाहर निकाल लिया जो कि ब्लैक कलर का होता है और वो ग्रेफाइट का बना होता है। अब इसके दोनों सिरों को वायर से बांधा, इन दोनों वायर्स, दोनों सिरे के वायर्स को लेके एक को बैटरी से कनेक्ट किया और दूसरा फिर हमने यहाँ एक बल्ब लगा दिया, ठीक है। अब इस बल्ब में यहाँ मैं बन, बल्ब बना देती हूँ और एक स्विच हमने लगा दिया। जब हम स्विच को ऑन करेंगे तो क्या इस परिपथ में विद्युत प्रवाह होगी? आप इस सर्किट को भी बना लेंगे अपनी कॉपी में। तो हाँ, इसमें विद्युत प्रवाह होगी। क्यों? देखिए आंसर। हाँ, विद्युत परिपथ से विद्युत प्रवाह होगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि पेंसिल का काला पदार्थ ग्रेफाइट है और बिजली का एक अच्छा चालक होने के नाते पेंसिल का ग्रेफाइट विद्युत को एक माध्यम प्रदान करेगा और विद्युत प्रवाह की अनुमति देगा। तो ये इसका उत्तर रहेगा। तो ग्रेफाइट जो है वो विद्युत का सुचालक होता है। तो बेटा कर लीजिए इस WORKSHEET को समझ के और नोट्स बना लीजिएगा ज़रूर। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट WORKSHEET की वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।